Hello students, you all are welcome to the channel. आज हम लोग अपनी Python सीरीज में Dictionaries का टॉपिक पढ़ेंगे। अब Dictionaries जो है वो भी Python के एक डेटा टाइप का पार्ट है। देखो, हम लोगों ने पहले सबसे पहले डेटा टाइप्स में न्यूमेरिक डेटा टाइप्स पढ़े थे। न्यूमेरिक्स में आपने इंट को जाना था, फ्लोट को जाना था, कॉम्प्लेक्स को जाना था। फिर उसके बाद सीक्वेंस टाइप डेटा टाइप्स आए थे, जिसमें सीक्वेंस में कौन कौन आया था? स्ट्रिंग, लिस्ट और टपल। ये तीनों सीक्वेंस है। सीक्वेंस क्यों? अगर आपने तीनों की वीडियोस मेरी ध्यान से देखी हो तो तीनों में इंडेक्सिंग होती है जीरो टू जो भी उसकी लेंथ है उससे एक कम। तीनों एक फॉर्मेट को फॉलो करते हैं। तीनों का ट्रैवर्सल भी वही जीरो इंडेक्स से लेके length of list, length of string, length of tuple तक चलता है। तो ये क्यों? क्योंकि ये सीक्वेंशियल डेटा टाइप होते हैं। और सीक्वेंशियल डेटा टाइप में आपने एक चीज नोटिस करी होगी कि हर कॉमा सेपरेटेड एलिमेंट एक सिंगल एलिमेंट या हर इंडेक्स का एलिमेंट एक सिंगल एलिमेंट माना जाता था। अब आपका जो टॉपिक आ रहा है वो है Dictionaries. Dictionaries का अगर मैं डेटा टाइप बोलूं तो वो मैपिंग टाइप का डेटा टाइप है। वो सीक्वेंस नहीं होता, न्यूमेरिक नहीं होता, वो मैपिंग। मैपिंग क्यों बोलते हैं इसे? आप लोगों ने नॉर्मल इंग्लिश डिक्शनरी देखी होगी। इंग्लिश डिक्शनरी में क्या होता है, एक वर्ड होता है और उसके साथ रिलेटेड उसका एक मीनिंग होता है। वर्ड मीनिंग के लिए होती है ना इंग्लिश डिक्शनरी या कोई भी डिक्शनरी हो। तो सेम केस Python में भी यहाँ पे हम जो डिक्शनरी बनाएंगे इसमें हर एक एलिमेंट सिंगल एंट्री नहीं होगा, वो अपने साथ साथ किसी को जोड़ के रखेगा। जैसे कि अगर आपको की पे, यहाँ पे की और वैल्यू का एक पेयर होता है, अभी मैं आपको कोडिंग में दिखाऊंगा वो चीज कैसे की और वैल्यू बनाई जाती है। मगर यहाँ पे जैसे मान लो आपने एक फ्रूट लिया और फ्रूट के सामने उसका एसोसिएटेड उसका कलर चाहते हो आप, जैसे आपने लिखा एप्पल, उसके सामने रेड, तो ये दोनों एसोसिएटेड एक सिंगल एलिमेंट बनाए माने जाएंगे डिक्शनरी में। क्यों? क्योंकि दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हैं। कॉमा, दूसरा एलिमेंट आपने बनाना लिया, बनाना का कलर येलो, तो ये एक अगला सिंगल एलिमेंट, मतलब यहाँ पे हर सिंगल एलिमेंट के साथ एसोसिएटेड उसकी वैल्यू है। जैसे डिक्शनरी में वर्ड के साथ एसोसिएटेड उसका मीनिंग होता है इंग्लिश डिक्शनरी में, वैसे ही यहाँ पे हर सिंगल एलिमेंट के साथ एसोसिएटेड एक वैल्यू। और जरूरी नहीं है कि वो कलर ही हो, आप किसी भी चीज को किसी भी चीज के साथ रख सकते हो भाई। जैसे आपने मेरा नाम रखा, मेरी एज रख दी उसकी वैल्यू में। ऐसे ही मान लो किसी कार की कंपनी का नाम, कार का नाम रखा, वैल्यू में उसकी कंपनी रख दी। तो यहाँ एसोसिएटेड एलिमेंट एक डिक्शनरी फॉर्म करेगा। कोडिंग में अभी हम देखते हैं कि कैसे एक डिक्शनरी बनाई जाती है, कैसे वो डिनोट होती है, क्या उसका थ्योरेटिकल कंसेप्ट है। ठीक है स्टूडेंट्स, और अगर स्टूडेंट्स आप लोगों की लोगों को मेरी Python सीरीज अच्छी लग रही है, वीडियो सही लग रही है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दो जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो। ठीक है, और मैं यहाँ पे Python का एक एक टॉपिक बिल्कुल डिटेल में लेके चल रहा हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलते हैं हम अपनी कोडिंग स्क्रीन पे, Dictionaries को ऑपरेट करेंगे आज हम।
तो स्टूडेंट्स आ गए हम लोग अपनी कोडिंग स्क्रीन पे भाई। सबसे पहले तो मैं आज की हेडिंग डाल लेता हूँ, जो हमारा टॉपिक है that is Dictionaries.
ठीक है, डिक्शनरी की डेफिनेशन अगर हम देखें तो a dictionary is an unordered mutable collection of data. सबसे पहली बात, unordered mutable collection of data. Unordered इसलिए क्योंकि आप इसमें कोई सीक्वेंस फॉलो नहीं करना कि भाई आगे alphabetically small letter, capital letter या अल्फाबेटिकली ऑर्डर नंबर में, नहीं, कुछ नहीं, कोई ऑर्डर नहीं है। दूसरी चीज म्यूटेबल। म्यूटेबल क्यों बोला है? क्योंकि एक डिक्शनरी में भी चेंजेस अलाउड होते हैं लिस्ट की तरह, आप चाहो तो बदल सकते हो, मगर स्टिल डिक्शनरी में भी चेंजेस एक जगह नहीं होते। मैं बताता हूँ अभी क्या कंसेप्ट है, क्योंकि इसमें एक एलिमेंट के साथ दो चीजें एसोसिएटेड रहती है ना, एक की और एक वैल्यू, तो उसमें कौन सा म्यूटेबल है कौन सा नहीं वो बताता हूँ। मगर अल्टीमेटली जब पूरे डिक्शनरी में चेंजेस होते हैं तो इस वजह से इसे भी म्यूटेबल बोला जाता है। A dictionary is an unordered mutable collection of data stored in the form of rows and columns. Oh, sorry, stored in the form of key colon value pair. Sorry, मैंने rows and columns actually database का concept याद आ गया था। Store in the form of keys and value pairs, मतलब यहाँ पे की और वैल्यू के पेयर में एक एलिमेंट स्टोर होता है। और इसका सिंटेक्स हम ये भी लिख सकते हैं, a dictionary is denoted by curly brackets in Python. Python में एक डिक्शनरी अगर डिनोट करानी है तो आपको कर्ली ब्रैकेट का यूज करना पड़ता है स्टूडेंट्स। ठीक है, सिंटेक्स मैं आपको दिखा देता हूँ एक डिक्शनरी बनती कैसे है। आपको पुरानी भी थोड़ी बहुत चीजें याद दिला देता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर आपको एक स्ट्रिंग बनानी है तो s is equals to variable का नाम जरूरी नहीं है, कुछ भी रख सकते हो। डबल कोट्स में अगर आप कुछ भी लिख दोगे तो वो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, स्ट्रिंग हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, स्ट्रिंग। ये बात आप लोगों ने पीछे पढ़ी है और स्ट्रिंग पूरा चैप्टर भी पढ़ा है। मैं एक बार दोबारा से रिमाइंड कराने के लिए सारी चीजें लिख देता हूँ। फिर स्ट्रिंग डबल कोट से डिनोट होता है। फिर मैंने आपको लिस्ट पढ़ाया था जिसमें एल नाम का वेरिएबल बना के लिस्ट को स्क्वायर ब्रैकेट से डिनोट किया जाता है। और लिस्ट में आपको मैंने बताया था कॉमा सेपरेटेड आप जितनी भी वैल्यूज डालोगे, वैल्यूज जरूरी नहीं है कि नंबर ही हो, यहाँ पे स्ट्रिंग, डेसिमल नंबर कुछ भी आ सकता है। तो ये एक लिस्ट हो जाता है, स्क्वायर ब्रैकेट से पता लगा हमें। नेक्स्ट फिर हमने एक टपल सीखा था, टपल मैंने बताया था सर्कुलर ब्रैकेट से डिनोट होता है। इसमें भी लिस्ट की तरह अलग अलग एलिमेंट ही होते हैं, दैट इज इट टपल। बस लिस्ट और टपल में फर्क इतना होता है कि एक इम्यूटेबल है तो एक म्यूटेबल है। लिस्ट म्यूटेबल है मतलब उसमें चेंजेस हो सकते हैं, टपल इम्यूटेबल है उसमें चेंजेस नहीं हो सकते। और आज का जो आपका कंसेप्ट है वो है Dictionaries.
Dictionaries का सिंटेक्स अगर मैं लिखाऊं तो कैसे बनता है? डी नाम का वेरिएबल बनाया, जरूरी नहीं है भाई वेरिएबल की नेमिंग में कभी ये डाउट मत रखना कि सर डिक्शनरी के लिए डी बना रहे तो मैं भी डी बनाऊं। ये वेरिएबल का नाम है, आप कुछ भी बना सकते हो। आइडेंटिफायर के रूल मेरी स्टार्टिंग की वीडियो देख लो, वहां पे मैंने आइडेंटिफायर्स पढ़ाया है टोकन्स में। तो टोकन्स में आइडेंटिफायर के जब रूल आप पता लगा लोगे तो खुद आपको समझ आ जाएगा मैं क्या क्या वेरिएबल का नाम रख सकता हूँ, क्या क्या नहीं। तो यहाँ पे D is equals to curly bracket open होते हैं, कर्ली ब्रैकेट में जो भी चीज आपको की बनानी है उसको एज अ की, कोलन उससे एसोसिएटेड उसकी वैल्यू, की कोलन वैल्यू, ये की वन, सॉरी की वन और इसे वैल्यू वन कर दो क्योंकि एक से ज्यादा एलिमेंट हो सकते हैं। तो ये जो की और वैल्यू का एक पेयर बनाया ना स्टूडेंट्स आपने, ये एक एलिमेंट कहलाएगा डिक्शनरी का। कॉमा, फिर ऐसे ही दूसरा एलिमेंट बनाना है तो की टू कोलन उससे एसोसिएटेड उसकी वैल्यू टू, ऐसे ही कॉमा करते करते जितनी की कोलन वैल्यू पेयर आपको बनाने, की एन, की एन कोलन उससे एसोसिएटेड उसकी वैल्यू एन। तो ऐसे आपकी एक डिक्शनरी फॉर्म होती है। जैसे मैं एक छोटे से एग्जांपल से यहाँ पे एक डिक्शनरी बना के दिखाता हूँ। मान लो आप मुझे बोलते हो कि सर एक डिक्शनरी बनाओ जिसमें हर मंथ का नाम होगा या किसी पांच मंथ का नाम होगा और उसके नंबर ऑफ डेज होंगे। तो सबसे पहले मैं एक डी नाम की डिक्शनरी बनाता हूँ करली ब्रैकेट में। यहाँ पे सबसे पहले पहले मंथ का नाम रखता हूँ मैं जैन, जनवरी। और जैन में कितने डेज होते हैं भाई स्टूडेंट? थर्टी वन। तो ये मेरा डिक्शनरी का एक एलिमेंट हो गया, डिक्शनरी का एक एलिमेंट, कॉमा। फिर मैं दूसरे मंथ का नाम रख लेता हूँ फेब। फेब में कितने डेज होते हैं भाई? ट्वेंटी एट डेज, ठीक है, अगर हम लीप ईयर ना सोच के चले तो ट्वेंटी एट डेज हो गया ये भी। फिर मैं तीसरा इसके बाद डायरेक्ट मई रख लेता हूँ। मई में कितने डेज होते हैं भाई? Exact April, May, April thirty one, thirty, thirty one, thirty one days होते हैं, ठीक। मई के बाद आते हैं हम जून thirty, July J U L thirty one days, ठीक है। तो और एक और रख लेते हैं, that is November, N O V, thirty days, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखो हमने एक डिक्शनरी फॉर्म कर ली जिसमें पांच मंथ के नेम एज अ की है। यहाँ पे कीज क्या है? मंथ के नेम्स, जनवरी, फरवरी, मई, जुलाई, नवंबर। और यहाँ पे वैल्यूज क्या है स्टूडेंट्स? थर्टी वन, ट्वेंटी एट एंड यहाँ पे ये कॉमा लगेगा, मैंने शायद डॉट लगा दिया है। हम्म, thirty one, twenty eight, thirty one, then thirty one, then thirty, ये वैल्यूज हुई की और वैल्यूज। और एक डिक्शनरी होता ही यही है की और वैल्यू का पेयर यहाँ पे एक एलिमेंट होता है। जैसे कि एक और छोटे से एग्जांपल से एक दूसरी डिक्शनरी बना देता हूँ, डी वन। अब इस डिक्शनरी में मैं क्या करता हूँ, कार की कंपनीज का नाम एज अ की रख लेता हूँ। जैसे मैंने रखा होंडा एज अ की, ठीक, या फिर होंडा छोड़ो, पहले कार का नाम एज अ की रख लेता हूँ सिविक, और उसकी कंपनी का नाम एज अ वैल्यू होंडा, ठीक है। दूसरी कार स्कॉर्पियो, देन ये महिंद्रा, ठीक है। फिर तीसरी कार मान लो सिटी, ये अगेन क्या, होंडा, ठीक है। तो ऐसे आपने एक डिक्शनरी फॉर्म करी स्टूडेंट्स। तो आप डिक्शनरी का क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, हम आगे कोडिंग भी करेंगे, मगर अल्टीमेटली यहाँ मुझे आपको ये बताना था कि एक जो डिक्शनरी बनती है उस डिक्शनरी में हर एक एलिमेंट की और वैल्यू का पेयर होता है, हर एक एलिमेंट, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं। ये तो जान लिया स्टूडेंट्स कि की और वैल्यू का पेयर डिक्शनरी कैसे बनाई जाती है, ये सब चीजें हमने देख ली। अभी हम इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं तो अभी कोडिंग की बात नहीं करेंगे, बस ये देखेंगे कि डिक्शनरी होती क्या और बनती कैसे है। दूसरी चीज, इसमें एक छोटा सा नोट लिखाता हूं आपको मैं। पहला नोट ये है कि a key of a dictionary, a key of a dictionary, किसी भी डिक्शनरी में अगर आप कोई की बनाने जा रहे हो, की मतलब कोलन से आगे वाली वैल्यू की बात हो रही है, a key of a dictionary must be of immutable type. किसी भी डिक्शनरी की की स्टूडेंट हमेशा कौन से टाइप की होनी चाहिए, इम्यूटेबल। अब इम्यूटेबल से मेरा क्या मतलब है, इम्यूटेबल से मेरा क्या मतलब है कि आप जब भी कोई डिक्शनरी की की बनाओगे ना तो उसमें या तो आप स्ट्रिंग टाइप वैल्यू रख सकते हो क्योंकि स्ट्रिंग एक इम्यूटेबल टाइप है, या एक न्यूमेरिक टाइप वैल्यू रख सकते हो मतलब इंटीजर रख दिया, या एक न्यूमेरिक टाइप वैल्यू रख सकते हो मतलब इंटीजर रख दिया, फ्लोट रख दिया, या एक टपल टाइप वैल्यू रख सकते हो स्टूडेंट, ठीक है। मगर आप बोलो कि सर मैं एक की की जगह कोई लिस्ट रख सकता हूं, नहीं, अलाउड नहीं है। की की जगह पे सिर्फ इम्यूटेबल टाइप वैल्यूज ही जाती हैं, म्यूटेबल वैल्यूज नहीं जाएंगी, ठीक। तो पहला रूल क्लियर हुआ सभी को कि हम एक डिक्शनरी की जगह पे क्या रख सकते हैं, सॉरी एक डिक्शनरी की की में क्या रख सकते हैं, हमेशा म्यूटेबल टाइप, इम्यूटेबल टाइप की वैल्यू, मतलब जिसमें चेंजेस अलाउड नहीं है। स्ट्रिंग रख लो, न्यूमेरिक वैल्यू रख लो, टपल, और ऊपर वाली जो दोनों कीज हैं, देखो मैंने ध्यान से देखो, दोनों डिक्शनरी जो बनाई है उसमें की में पहले में स्ट्रिंग है, इधर भी स्ट्रिंग है, इधर भी स्ट्रिंग है। देखो हर की को मैंने स्ट्रिंग टाइप रखा है। यहाँ पे स्ट्रिंग की जगह आप नंबर भी रख सकते थे, इंटीजर, डेसिमल नंबर अलाउड है, और टपल भी रख सकते थे। मगर इस स्ट्रिंग की जगह आप बोलो कि सर मैं एक लिस्ट रख लूं, मतलब स्क्वायर ब्रैकेट का कोई डेटा रख लूं, नहीं अलाउड है स्टूडेंट्स, ठीक, एरर आ जाएगा। और दूसरा पॉइंट एक और बात है इसी में, and no two keys must be same, और कोई दो की स्टूडेंट सेम नहीं होनी चाहिए। सेम का मतलब एग्जैक्ट, मान लो आपने सिविक एक बार की में लिख दिया है तो आप दोबारा सिविक नहीं लिखोगे स्टूडेंट, नाम अलग ही होना चाहिए। जैसे जनवरी लिख दिया है तो दोबारा जनवरी नहीं लिखोगे। वैल्यूज सेम हो सकती हैं, देखो इधर भी थर्टी वन है, इधर भी थर्टी वन है, इधर भी थर्टी वन है, वैल्यूज सबकी सेम हो सकती हैं, मगर कीज कभी भी डुप्लीकेट अलाउड नहीं है। पहला रूल, कीज हमेशा इम्यूटेबल होनी चाहिए। दूसरा रूल, एक की कभी भी सेम नहीं होनी चाहिए, डिक्शनरी की दो कीज कभी भी सेम नहीं होनी चाहिए, अलग अलग ही अलाउड है। और सेकंड नोट में ये लिखा देता हूं कि वैल्यूज के लिए ऐसा कुछ रोल नहीं है। A value of a dictionary, of a dictionary can be of any type. Any type मतलब यहाँ म्यूटेबल भी चलेगा, इम्यूटेबल भी चलेगा। And values can be repeated in a dictionary. एक डिक्शनरी में वैल्यूज को रिपीट किया जा सकता है। क्लियर हुई बात स्टूडेंट्स? ठीक, तो एक बार अब मैं एक छोटा सा कोड भी दिखा देता हूं जिसमें मैं एक डिक्शनरी बनाऊंगा और उसको सिंपली प्रिंट करूंगा, और डिक्शनरी के इंट्रो में इतना इनफ है। ठीक, आपने ये जान लिया कि डिक्शनरी होती क्या है, आपने कैसे बनाना है उसे ये भी जान लिया, और ये रूल भी जान लिया कि की को हमेशा इम्यूटेबल रखना है और दो की कीज कभी सेम नहीं होंगी। ठीक है, और एक छोटा सा कोड भी दिखा देता हूँ जिसमें मैं एक डिक्शनरी बनाऊंगा और उसे प्रिंट करूंगा। नेक्स्ट क्लास जो होगी, नेक्स्ट लेक्चर जो होगा, उस लेक्चर में मैं आपको इंडिविजुअल एलिमेंट एक्सेस करना सिखाऊंगा डिक्शनरी का। मतलब अभी तो मैं जो कोड बनाने वाला हूँ उसमें एक डिक्शनरी बनाऊंगा और पूरी डिक्शनरी एक बार में प्रिंट कर दूंगा। मगर आप बोलते हो कि सर मुझे बस स्कॉर्पियो एंड महिंद्रा प्रिंट करना है, या स्कॉर्पियो या महिंद्रा को यूज करना है, मतलब एक एलिमेंट को एक्सेस करना है, इंडिविजुअल एलिमेंट, तो वो नेक्स्ट लेक्चर में आएगा स्टूडेंट्स। आज की क्लास हमारी डिक्शनरी के बस इंट्रो पे थी, तो मैं इसे यहीं रोक दूंगा। अभी फिलहाल मैं एक डिक्शनरी का कोड आपको बना के यहाँ पे दिखा देता हूँ। इसके लिए मैं काम करता हूँ, एक डी नाम की डिक्शनरी बनाता हूँ। इस डिक्शनरी में मैं क्या करता हूँ कि कुछ एम्प्लॉयज के नाम रखता हूँ और उन एम्प्लॉयज की सैलरी रखता हूँ। तो पहला एम्प्लॉय है मेरा मान लो प्रिंस, और प्रिंस की सैलरी है मान लो थर्टी फाइव थाउजेंड, कॉमा दूसरा एम्प्लॉय है मान लो मेरा रजत, ठीक है, एंड रजत की सैलरी है फोर्टी फाइव थाउजेंड। तीसरा एम्प्लॉय है मान लो कशिश, ठीक है, और कशिश की सैलरी है मान लो thirty thousand. Again fourth employee Anuj, salary is eighty thousand. ठीक है, तो यहाँ पे हमने एक डिक्शनरी परफॉर्म करी है। डिक्शनरी में हर एम्प्लॉय का नाम है और उसकी सैलरी है। मैं लिख दूंगा the dictionary is, dictionary is और फिर डी वेरिएबल को डिस्प्ले करा देता हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं कोड रन करता हूँ। इसमें सिंपल ये जो डिक्शनरी बनी है यही डिस्प्ले हो जाएगी। देख लो, रन किया कोड को, आपने आउटपुट चेक किया तो इन्होंने बोला द डिक्शनरी इज, और आपकी देखो डिक्शनरी एग्जैक्ट जो हमने बनाई थी वही डिस्प्ले हो जा रही है। तो होप सभी को Dictionaries का इंट्रो क्लियर हुआ, डिक्शनरी कैसे बनती है, की और वैल्यू का पेयर होता है, यहाँ पे हर एक एलिमेंट एक सिंगल, मतलब हर एक पेयर एक सिंगल एलिमेंट कहलाता है, ठीक है। और की का क्या रूल है, वैल्यू का रूल है, सभी को क्लियर। ठीक है स्टूडेंट्स, अभी डिक्शनरी में देखो, डिक्शनरी एक अच्छी प्रोग्रामिंग है, आगे बहुत कुछ है पढ़ने के लिए। ठीक है, आज मैं इतना ही रोकता हूँ, आज के लिए इतना students. Till then keep watching and keep learning. Thank you, have a nice day everyone.